हेलो फ्रेंज, वेलकम टू एजुकेशन अड़्डम, मैं हूँ अंकिता और मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं बच्चों के लिए डिफ्रेंट अक्टिविटीज, लर्णिंग वीडियोस, आर्ट एन क्राफ्ट और बहुत सारी यूजफुल वीडियोस इस वीडियो में मैं सेयर कर रही हूँ थ्री दिवाली पेपर कटिंग क्राफ्ट, जिसमें हम पेपर कटिंग के द्वारा बच्चों को दीपक बनवाएंगे, जो कि बहुत ही सिंपल होगा जैसा कि आपने देखा मैंने पेपर को फोर टाइम्स फोल्ड कर लिया है, अब मैं इसमें एक दीपक का सेप बना रही हूँ और साथ में ध्यान देंगे कि या साइट से जुड़ा होना चाहिए इसके बाद हमने कटिंग कर लिया तो हमें फोर दीपक मिल गए और हम किसी भी डार कलर से आउटलाइन कर देंगे इस तरह से हम दीए को आउटलाइन कर देंगे, दूसरे दीए में भी हम सेम आउटलाइन करेंगे और हमने चारो दीए में आउटलेंट कर देनी है इसके बाद हम यलो कलर से जोती को कलर कर दिए और बाकी वाइब्रेंट कलर बच्चे को दे देंगे और उन्हें डिफ्रेंट पैटरं से कलर करने को कहेंगे तो आप देखेंगे बच्ची बहुत ही खुबसूरती से इसे अपने creativity और imagination के हिसाब से color करेंगे दूसरे craft के लिए हम paper को two times इस तरह से fold कर देंगे और इसके बाद हम corner में एक दीपक बनाएंगे corner में एक दीपक बना दें समय हमें इस बात का ध्यान रखना है किया side से join नहीं होना चाहिए side में हम कुछ space देंगे और उपर की तरफ हम इस तरह से डीपक ड्रॉ करेंगे और इसे cut कर लेंगे cut करने के बाद हमें या लूप मिलेगा इस TA को भी हम सबसे पहले outline कर देंगे हमें चारो दियों में outline कर देनी है और इसके बाद हम different color से इसे different pattern से ड्रॉ करने के लिए बचे को दे देंगे तो हमें यह बहुत खुबसूरत craft मिलेगा next craft के लिए हम paper को three times fold करेंगे आप देख सकते हैं यह two and then three three times मैंने fold किया इसे और इसके बाद हम उपर की तरफ circle बनाते हुए cut कर लेंगे इसके बाद हम यहाँ पर दिये draw करेंगे सबसे नीचे छोटे उसके बाद उससे थोड़े बढ़े और सबसे उपर और ज्यादा बढ़ें दिये हमने draw कर लिए यह half ही दिया हम बनाएंगे आपर जैसा कि आप देख सकते हैं बर जब हम इसे cut कर लिए करेंगे तो यह complete दिया बनेगा इसके बाद हम open करते हैं यह आप देख सकते हैं complete दिया बना हुआ है और इसे हम contrast color के किसी भी A4 size के paper पेश्ट कर देंगे तो अगर आपको यह video useful लगा होगा तो इसे like और share ज़रूर करें Thank you